हेलो दोस्तों, आप लोग का SD TECH में स्वागत है। आज मैं लेकर आ चुका हूं आप लोग के first semester most important question के आप लोग के लिए most repeated and most importance. ये चीज़ अगर कर लेते हो तो हंड्रेड परसेंट मैं बोलता हूँ आप लोग को ईजिली यहाँ पर आप लोग को जो एग्जाम होने वाला है चालीस मार्क का, उसमें ईजिली आप लोग यहाँ पर थर्टी प्लस ईजिली ला दोगे मेरे भाई। मैं बोलता हूँ आप लोग ईजिली ला दोगे। उसके बाद आप लोग थोड़ा सा और प्रैक्टिस कर लोगे अच्छी तरीके से तो मेरे भाई यहाँ पर फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी भी ईजिली ला दोगे। सबसे पहले यहाँ पर साइंस का है, class tenth Hindi medium, English medium, कोई भी मीडियम हो, बस अगर महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड है तो फटाफट इस टिक मार्क को अच्छी तरीके से लर्न कर डालना, क्योंकि मैं एक एक चीज़ बताऊंगा, एक एक पॉइंट पर यहाँ पर पूरा अच्छी तरीके से टिक मार्क करूंगा जो जो आप लोग को लर्न करना है। अगर ये लर्न कर लेते हो तो आप लोग का board exam का भी क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा आपको board exam में भी करके नहीं जाना रहेगा, बस इतना कर लेना, क्योंकि ये मोस्ट पी वाई क्यू के बेस पर होने वाला दो हज़ार, देखो दो हज़ार उन्नीस से लेकर, ध्यान से सुनना, दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो हज़ार चौबीस तक के बीच में जो भी आया हुआ है सब कुछ मैं आज आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा। और हंड्रेड परसेंट बोलता हूं आप लोग का यहाँ first semester exam आप लोग को बहुत अच्छा जाने वाला, अगर इस चीज़ को पूरा वीडियो को देख लेता है तो। अब इसमें देखो पांच लेसन जस्ट आप लोग को एग्जाम में आने वाले, ये मैं आप लोग को बता दूं पांच लेसन। बहुत सारे लोग में यहाँ पे छह लेसन आ रहा है, बट मैं आप लोग को पांच लेसन का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ, क्योंकि आधा इतना ही। जस्ट आप लोग देखोगे यहाँ पर हेरिडिटी का एंड इवोल्यूशन, इसमें से सबसे पहले आप लोग को ये हेरिडिटी का डिफाइन करने के लिए आप लोग को याद करना है। डिफिनेशन आप लोग को अच्छी तरीके से डिफाइन करने के लिए पूछा जा सकता है। एंड उसके बाद आप लोग को ये वाला लाइन को कवर करना चाहिए, जो लाइन मैं दे रहा हूँ उसको आप लोग को अच्छी तरीके से कवर करना, क्योंकि यह फिलिंग द ब्लैंक्स के अंदर पूछा गया है। एंड उसके बाद आप लोग को यहाँ पर एक सेंट्रल डोगमा करके दिया गया, उसको आप लोग को अच्छी तरीके से याद करना है। एंड ये तीनों का डिफिनेशन आप लोग को लर्न करना है। अब डिफिनेशन भी पूछा जा सकता है, हो सकता है डिफरेंट बिटवीन भी पूछा जा सकता है, याद रखना। इसके लिए ये अच्छी तरीके से आप लोग को लर्न करना। और यहाँ से ट्रिपलेट कोडान अच्छी तरीके से आप लोग को इसको याद करना है। एंड यहाँ से एक तो नाइन्टी सिक्सटी एट में नोबेल प्राइज़ मिला था डॉक्टर हरगोविंद खुराना का, ट्वेंटी अमीनो एसिड का रिसर्च किए थे, इसके लिए उनको अवार्ड मिला था दो अदर साइंटिस्ट के साथ में नाइनटीन सिक्सटी एट में। तो ये भी अच्छी तरीके से आप लोग को याद रहना चाहिए। और उसके बाद आप लोग को कहाँ पर आना, देखो इधर से कुछ भी नहीं, जो जो बोलूँगा वो अच्छी तरीके से लर्न कर डालना। म्यूटेशन का डिफिनेशन आप लोग को चाहिए, याद रहना चाहिए। एंड उसके डिसऑर्डर सिकल सेल एनीमिया, ये चीज़ आप लोग को अच्छी तरीके से इवोल्यूशन का आप लोग को क्या करना है, शॉर्ट नोट, शॉर्ट नोट याद करना है, याद रखना। और उसके बाद शॉर्ट नोट याद कर लेते हो तो भी ईजिली आप लोग का कवर हो जाएगा। एंड यहाँ से इनके पूरे इवोल्यूशन, यहाँ पर एविडेंसेस ऑफ द इवोल्यूशन के सबका क्या करना है, देखो मैं पहले बता देता हूँ नाम और सबके एग्जाम्पल याद करना, नाम और एग्जाम्पल, नाम और एग्जाम्पल पूरे का। अब उसके बाद आप लोग को यहाँ वेस्टिजल ऑर्गन आएगा, आप लोग को इसका क्या करना है, एविडेंसेस ही, बट आप लोग को इसको क्या करना है, शॉर्ट नोट याद करना है, वेस्टिजल ऑर्गन प्लस एग्जाम्पल का नाम। एंड यहाँ पर एक फॉसिल दिया गया है, इसको आप लोग को जस्ट याद करना है क्योंकि ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है इसका डेफिनेशन फॉसिल का। एंड कार्बन डेटिंग मेथड जो जितना मैं बता रहा हूँ, अगर वो चीज़ करके गए आप लोग एग्जाम में ईजिली आप लोग को यहाँ पर कवर हो जाएगा और board exam का भी आप लोग को पूरा क्लियर हो जाएगा। कनेक्टिंग लिंक का शॉर्ट नोट याद करना, क्या चीज़, शॉर्ट नोट। और इधर से जितना बता रहा हूँ उतना कर लिया आप लोग का पूरा पूरा एक्सरसाइज भी क्लियर है। और उसके बाद यहाँ पर डार्विन थ्योरी का नेचुरल सिलेक्शन एंड ऑब्जेक्शंस दोनों याद करने, प्लस ए बुक का टाइटल जो है ओरिजिन ऑफ द स्पीसीज, ये आप लोग को अच्छी तरीके से करना है। एंड उसके बाद लामार्किज्म का आप लोग को ये प्रिंसिपल याद करना है, यूज एंड डिसयूज। एंड उसके बाद आप लोग को और आगे जाना है, यहाँ पर क्या करना है देखते रहना, एक भी पॉइंट मिस मत करना मेरे पास, बहुत इंपॉर्टेंस आप लोग को बता रहा हूँ। और एक ये पॉइंट को कवर करना, इतना आप लोग को कवर करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर होमो सैपियंस करके दिया गया वाइसमैन, इनको आप लोग को अच्छी तरीके से याद करना। अब इसमें से ए वाला क्वेश्चन करना है, ईजिली आप लोग का कवर हो गया, वेस्टिजल ऑर्गन भी हो गया, ये भी हो गया। एंड उसके बाद आप लोग को ये वाला पूरा हो गया, आप लोग को ईजिली पूरा मैं कवर करवा दिया अंदर से ही। यहाँ डिफाइन करना और उसके आप लोग को एक्सप्लेन करना है जस्ट, आप लोग पूरा ईजिली कवर हो गया। देखो यहाँ पोजिल का हो गया। एंड ये सब देखो क्वेश्चंस जो है ना बहुत इंपॉर्टेंस हैं, ये सब आप लोग को अच्छी तरीके से देखो एनाटॉमिकल वाला एविडेंसेस का एक्सप्लेन प्रोसेस, ये सब एक एक बार पढ़ोगे आप लोग को ईजिली कवर हो जाएगा। बट अंदर से जो मैं बोला उसको आप लोग को कवर कर लेना है। और दूसरे वाले लेसन में आप लोग को क्या करना है उसको मैं आप लोग को बता देता हूँ। सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर life process in living organism part 1, तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर आना है नीचे, और यहाँ पर एक पॉइंट दिया गया देखो ये वाला, ये आप लोग को कवर करना है इतना। 4 किलो कैलोरी एनर्जी पर ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर पाया जाता है। एंड यहाँ पर एक क्वेश्चन आएगा आप लोग को, देखो ये भी डायग्राम आप लोग को एटलीस्ट आना चाहिए अच्छी तरीके से करने। और उसके बाद आप लोग को यहाँ पर ग्लाइकोसिस एंड ये दिया गया आप लोग को, ये आप लोग को ग्लाइकोसिस ट्री कार्बोक्सिलिक एसिड, ये आप लोग को थोड़ा सा समझ के लेना है, याद रखना। यहाँ पर ये चीज़ आता है ट्री कार्बोक्सिलिक एसिड का आप लोग को यहाँ पर दिया है E T C, electrons transfer chain reaction जो दिया गया N A D H two और F A D H two दो है मॉलिक्यूलर्स और दोनों को आप लोग को याद करना है। N A D H two के अंदर 3 मॉलिक्यूलर्स पाए जाते हैं और F A D H two के अंदर कितने पाए जाते हैं, 2 मॉलिक्यूलर्स पाए जाते हैं, याद रखना। और इससे शॉर्ट नोट भी आता है और ये डायग्राम को थोड़ा सा आप लोगों को नेमिंग क्रिएचर अच्छी तरीके से आप लोग को आना चाहिए। उसके बाद ये वाला आप लोग को फुल फॉर्म आना चाहिए, समझ के रखना जो जो बता रहा हूँ। अब उसके बाद आप लोग को कहाँ आना है, देखो ये दोनों आप लोग को अच्छी तरीके से करना। ऑलरेडी मैं बताऊँ बट मैं आज फिर से आप लोग को फिर से एक बार बता रहा हूँ। देखो यहाँ पर एक लाइन है जिसको ग्लाइकोसिस बोला जाता है, देखो glycolysis and the fermentation are the two step anaerobic respiration, two step याद रखना, two step of anaerobic respiration ये याद करके रखना। एंड एक क्वेश्चन आप लोग को टायर्ड करके आएगा, यहाँ पे देखो दिया है विच वी फील टायर्ड। अगर बाय the way आप लोग एक्सरसाइज करते हो तो आप लोगों का सिंपल तरीका क्या होता है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा आप लोग का एनर्जी लॉस होता है जिसको हम लोग लैक्टिक एसिड बोलते हैं। यहाँ पे देखो दिया गया है आप लोग को सिंपल तरीका, इस पर एक क्वेश्चन आएगा साइंटिफिक रीजन का, तो इसको आप लोग को अच्छी तरीके से याद करके रख लेना। एंड उसके बाद आप लोग को क्या करना है, यहाँ पर ए वाला एक लाइन यहाँ पर देखो, ये वाला कवर करना, 4 किलो कैलोरी एनर्जी पर ग्राम प्रोटीन के अंदर। बट यहाँ से एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस ये diagram, very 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 I M P diagram है। ये कहीं ना कहीं आप लोग को filling the blanks, match the column, correlation कहीं ना कहीं आप लोग को दिखने वाला है। एंड उसके बाद आप लोग को क्या करना है, यहाँ पर देखो 9 किलो कैलोरीज दिया गया है एनर्जी लिपिड्स के अंदर एंड लिपिड्स का डेफिनेशन। देखो सब कुछ आप लोग को एक एक करके मैं बता रहा हूँ, तो आप लोग समझ सकते हो कितना मैं आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये सब होने वाले आप लोग के एग्जाम के लिए। एंड उसके बाद आप लोग को क्या करना है, यहाँ पर A D E K fat soluble होता है और बी सी जो होता है मेरा वाटर सोल्यूबल होता है, ये समझ के रखना, समझ लेना। जो जो बता रहा हूँ बहुत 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 इंपॉर्टेंस बता रहा हूँ।
इसके लिए एक भी पॉइंट मिस मत करना। अब ए वाला जो डायग्राम है इसको आप लोग को समझ के लेना है अच्छी तरीके से, नेमिंग आना चाहिए। अब माइटोसिस और मियोसिस के नाम, पूरे नाम एंड सबके एग्जाम्पल, और माइटोसिस और मियोसिस का दोनों का क्या करना है आप लोग को एक्सरसाइज में दिया गया है, डिफरेंट बिटवीन भी आप लोग को याद करना है, सबके नाम सबके एग्जाम्पल याद रखना, सबका नाम सबका एग्जाम्पल याद करना है, मियोसिस और माइटोसिस। अब आता है देखो एक्सरसाइज से क्वेश्चन पहला, क्वेश्चन पांचवा, very very I M P question and ये वाला डिफिनेशन आप लोग को करना है पूरा, एंड ये वाला पूरा anaerobic, aerobic, mitosis, meiosis, glycolysis and T C A, ये सब आप लोग को करना है। एंड यहाँ से देखो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेल डिवीजन, फाइब्रस, ये दो बहुत importance very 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 I M P question से ये तीन है। तीनों आप लोग अगर कर ले रहे हो तो बहुत इंपॉर्टेंस आप लोग को हो जाएगा। बट मैं आप लोगों से एक ही चीज़ बोलूँगा, सब क्वेश्चन करने की कोशिश करना, बट जितना मैं अंदर से बताऊँ वो भी चीज़ करके रखना। इतना ये तीन क्वेश्चन यहाँ से करके रखना बहुत इंपॉर्टेंस क्वेश्चन होने वाले हैं आप लोग के एग्जाम के लिए। अगर आप लोग के पास समय है तो और को भी देख सकते हो। इसमें का पहला, एंड उसके बाद आप लोग को क्या करना है, यहाँ से ये जो क्रब साइकिल है इसको आप लोग को करके रखना हो गया। अब आ जाते हैं अपने तीसरे वाले लेसन में, life process in living organism part two. इसमें आप लोग को क्या करना है उसको ध्यान से देखना है, एक भी पॉइंट मिस मत करना। सबसे पहले यहाँ पर सेक्सुअल जो यहाँ पर असेक्सुअल रिप्रोडक्शन है उसका आप लोग को सिंपल तरीका डेफिनेशन याद करना है, बस इतना हो गया। अब आता है sex asexual reproduction in unicellular और एक मल्टी सेलुलर, दोनों का है तो दोनों के टाइप्स, टाइप्स और एग्जाम्पल एंड डायग्राम, तीनों चीज टाइप्स, एग्जाम्पल और सबके डायग्राम याद रखना। बाइनरी फिजन का क्या है, अमीबा यहाँ पर दिया गया है, पैरामीशियम, इस तरीके से आप लोग ये डायग्राम को भी बहुत अच्छी तरीके से आप लोग को देखना है, याद रखना। सब नाम और सबका एग्जाम्पल आप लोग को अच्छी तरीके से करके रख लेना है, समझ के लेना, मैं पहले बता दे रहा हूँ। जिसे ये वाला भी डायग्राम आता है, ये वाला डायग्राम बहुत बार आता है बडिंग का, याद रखना बडिंग का। अब यहाँ पर asexual reproduction in you multicellular, मैं दोनों बताया आप लोग को, दोनों के टाइप्स याद करना है एंड सबके क्या करना है, एग्जाम्पल याद करना है। अब यहाँ पर एक दिया गया रीजनरेशन। देखो रीजनरेशन कभी-कभी आप लोग को एग्जाम में ना शॉर्ट नोट पूछा जाता है, तो मैं आप लोगों से पहले से ही आप लोग को बता दे रहा हूँ, ये चीज़ रीजनरेशन शॉर्ट नोट होता है आप लोग का।
याद रखना। एंड बर्डिंग का हाइड्रा, बर्ड, इस तरीके से एग्जाम्पल, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, ये सब के टाइप से याद करना, स्पोर्स फॉर्मेशन। अब आता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है, देखो यहाँ पर इसका भी आप लोग को डिफरेंट बिटवीन में पूछा जा सकता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन आप लोगों से पूछा जा सकता है। अब यहाँ पर देखो दिया गया है और आगे अपने आ जाते हैं। ए वाला, ए वाला बहुत इंपॉर्टेंट ये डायग्राम है, जस्ट एक्सरसाइज में दिया, एक्सरसाइज से मैं आप लोग को बता देता हूँ। और इधर से ये सब ज़्यादा नहीं, बट यहाँ से एक है पॉलिनेशन, इसको आप लोग अगर कर लेते हो तो बहुत अच्छा रहता है। और डबल फर्टिलाइजेशन का एक एग्जाम में आप लोग को क्वेश्चन आएगा, याद करके रख लेना, याद करके रख लेना, डबल फर्टिलाइजेशन का साइंटिफिक रीजन में आएगा। और ये डायग्राम आप लोग को एंजियोस्पर्म्स का देखना रहेगा। और ये जो मेल डायग्राम है अच्छी तरीके से आप लोग को आना चाहिए एंड इनके नेमिंग creature आने चाहिए। एंड उसके बाद इनके दो से तीन पार्ट्स के आप लोग को क्या करना है, फंक्शन याद करना है। और यहाँ पर मेल और फीमेल के दोनों के। अब उसके बाद आप लोग को क्या करना और आगे आना है, यहाँ पर आना है मेरे भाई मेंस्ट्रुएशनल साइकिल का आप लोग को जस्ट शॉर्ट नोट याद करना है, याद रखना शॉर्ट नोट आप लोग को याद करना एंड डेफिनेशन भी याद कर लेना। शॉर्ट नोट एक ही लाइन दो ही लाइन का है। अब उसके बाद IVF, surrogacy and sperm bank तीनों का शॉर्ट नोट याद करना। याद समझ गए क्या चीज़ मैं बोल रहा हूँ। अब उसके बाद आप लोग को ट्विंस के टाइप्स याद करना है। देखो यहाँ पे दिया मोनोजाइगोटिक और डायोजाइगोटिक दोनों का आप लोग को अच्छी तरीके से याद करना है। अब आता है उसके बाद और आगे आप लोग को देखो ये पहला, बहुत सारे लोग अब यहाँ पर बच्चे ये डाउट में है सर क्या सेम टू सेम क्वेश्चन आ सकता है। देखो मेरे भाई कभी-कभी ये ऐसा पूछ सकता है सेक्सुअल और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन आप लोग को ऐसे डिफरेंट बिटवीन, तो आप लोग को सब याद करो, ये भी याद करो एंड ये तो याद ही करना है, दोनों याद करके रखो। अब फिलिंग द ब्लैंक्स आप लोग को अच्छी तरीके से करना है एंड उसके बाद आप लोग को क्या करना है, ए वाला पाँच नंबर में पूछा जाता है, याद रखना पाँच मार्क का क्वेश्चन ए बनता है, याद रखना, बाद में मत बोलना कि नहीं बताए थे, ये आप लोग को सब करना है, याद रखना सब करना है तो सब करना है। अब इसमें से ए वाला क्वेश्चन एंड उसके बाद आप लोग को यहाँ पर दिया गया ए वाला जेंडर वाला और ए वाला नेमिंग creature करना है एंड स्केच करने वाला सिर्फ आप लोग को ये दोनों करना है। फ्लावर वाला नीचे आप लोग को डायग्राम स्टार्टिंग में ही बना चुके हो एंड उसके बाद यहाँ पर से बस इतना आप लोग कर लिए, ये चैप्टर भी आप लोग का क्लियर। अब आ जाता है इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट। ये चैप्टर जो है बहुत इंपॉर्टेंस है और बहुत इजी है। देखो पहले तो आप लोग को आना है कहाँ पर, ये यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंस है बायोटिक और अबायोटिक। देखो बॉय अबायोटिक का है, यहाँ पर बायोटिक करेगा। जस्ट ये आप लोग को तीन नंबर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एंड उसके बाद आप लोग को क्वेश्चन क्या आ सकता है उसको मैं आप लोग को बताता हूँ, एक एक पॉइंट मिस मत करना। देखो यहाँ पे दो दिया है, इकोसिस्टम एंड इकोलॉजी, ये दोनों आप लोग को अच्छी तरीके से समझ के लेना है। आप लोग को ये सब ना एग्जाम में आएगा तो आएगा। इन्वायरमेंटल यहाँ पर फैक्टर ऑफ इफेक्टिंग दिया गया है इन्वायरमेंट, तो ये दोनों आप लोग अच्छी तरीके से याद करना है। इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन आप लोग को ईजिली हो जाएगा। एंड उसके बाद आप लोग को ये फ्लो चार्ट हो गया। उसके बाद आप लोग को क्या करना है, ए वाला देखो एयर पोल्यूशन, वाटर और सॉइल तीनों का क्या करना है, इफेक्टेड याद करना है, इफेक्टेड और कंट्रोल याद करके रख लेना। और रेडियो एक्टिव पोल्यूशन का चार पॉइंट दिया, चार में से आप लोग को कोई भी अच्छी तरीके से तीन पॉइंट याद कर, चारों याद हो जाता है, चारों याद कर लेना। Need of the conserve environmental conservation, तो ये वाला पॉइंट को याद करो, बस जो मैं बोल रहा हूँ बस उसको समझ कर लो। अभी इसमें कब बना एक्ट ये सब आप लोग को समझना है, कितने कितने, और ये वाला बस। और उसके जादव मलाई चचा के बारे में तो आप लोग को अच्छी तरीके से समझना रहेगा इनकी स्टोरी। और डाइवर्सिटी, इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन, बायोडाइवर्सिटी दिया गया, तो ये इनको तीनों टाइप्स याद करना है। क्या करना है, तीनों types, genetic diversity, species diversity और इकोसिस्टम डाइवर्सिटी, तीनों आप लोग को टाइप्स याद करके रखना। इसका क्या करना है आप लोग को, शॉर्ट नोट याद करना है। एंड ए, ए वाला आप लोग को देखो मैं जितना बता रहा हूँ आप लोग को एक्सरसाइज भी क्लियर हो जाएगा। How can biodiversity be conserved, तो इसको भी आप लोग समझ लो। एंड ए वाला तीनों के एग्जाम्पल आप लोग के यूजेस कहाँ होते हैं। और उसके बाद my role, अब इतना इतना दिया, इतना नहीं याद करना है मेरे भाई, बस इसमें से ना दो दो पॉइंट, एजुकेशन, गाइडेंस, बस ऐसे अवेयरनेस, छोटा छोटा पॉइंट, दो दो तीन हॉट स्पॉट, जो हॉट स्पॉट दिया गया इससे शॉर्ट नोट आता है, शॉर्ट नोट। और यहाँ दिया गया ये अच्छी तरीके से आप लोग को याद करना है क्या चीज़ यहाँ पर है। यहाँ पर क्या फेमस है, टाइगर और राइनो। और यहाँ पर आप लोग को यहाँ पर कहाँ गया, ये टाइगर ही है वेस्ट बंगाल का, इसलिए आप लोग को समझ के लेना है क्या चीज़ फेमस है। यहाँ पर आप लोग को बस आप लोग को क्या थेंथरेड स्पेसीज का आप लोग को क्या याद करना है, नाम, और एग्जाम्पल, बस जितना बोल रहा हूँ उतना करके जाना। और देखो एक्सरसाइज से आप लोग को बता दो कितना क्लियर हो गया, ये भी क्लियर हो गया, ये पूरा, ये पूरा आप लोग का क्लियर हो गया। देखो खुद देख सकते हो ये पूरा क्लियर है। आप लोग थोड़ा थोड़ा चिपकू मोमेंट वाला करके रखना, ये सब पूरा ए बी सी डी पूरा कंप्लीट हो गया। एंड उसके बाद ये वाला जो दिया गया क्वेश्चन, इसको भी आप लोग को अच्छी तरीके से पूरा समझ गया। ये, ये, ये एक बार पढ़ोगे समझ जाएगा। एंड ये वाला और देखो इसमें से ये सब मेरे भाई सब आप लोग को आ गया, सिर्फ एक से दो बार पढ़ो, जो अंदर से बताया उतना कर लिया और इधर से। और टू वर्ड ग्रीन एनर्जी, इसके अंदर what is the energy, what is the different types of the energy, ये सब आप लोग को एक एक ना नंबर में पूछे जा सकते हैं। तो मैं सबसे पहले चलता हूँ यहाँ पर, देखो सबसे पहले यहाँ पर माइकल फराडे करके दिए गए, इनके बारे में आप लोग को जस्ट याद थोड़ा सा करना है। माइकल फराडे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का इनवाइटेड किए थे, बनाए थे, तो इनके बारे में आप लोग थोड़ा सा जान लो माइकल फराडे के बारे में। एंड उसके बाद आप लोग को क्या करना है, नीचे उतरना, आप लोग को ये टरबाइन का यूजेस याद करना है इतना। और एक टरबाइन का आप लोग को जो डायग्राम दिया ना मेरे भाई, ये डायग्राम को अच्छी तरीके से आप लोग को याद करना है। अब उसके जितने फ्लो चार्ट दिए गए हैं उसको आप लोग को अच्छी तरीके से लर्न बाय हार्ट करके रख लेना। देखो यहाँ पर ये वाला जितना फ्लो चार्ट दिया गया सब आप लोग को अच्छी तरीके से याद करना है, बाद में मत बोलना कि नहीं बताए थे सब। और यहाँ से ये प्रॉब्लम आप लोग को थोड़ा समझ के ले लेना, प्रॉब्लम बहुत ईजी है। एयर पोल्यूशन, इसमें क्या हो सकता है, हार्मफुल हेल्थ। दूसरा पॉइंट में रेस्पिरेटरी सिस्टम ये, और इसमें ये जो कोल है वो लिमिटेशन में है। And future there will the limitation of this availabilities of this coal. इस तरीके से आप लोगों से ये भी क्वेश्चन आ सकता है प्रॉब्लम्स। एंड यहाँ पर पावर प्लांट न्यूक्लियर एनर्जीज का दिया गया, ये भी क्वेश्चन आप लोग को अच्छी तरीके से करना है। एंड उसके बाद और आगे आ जाओगे तो यहाँ पर थोड़ा सा इसको ए वाला जो है ना इसको पढ़ के रखना है, ए वाले को अच्छी तरीके से आप लोग को समझ के लेना है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंस है। और ये वाला डायग्राम को थोड़ा सा ना देख लेना, नेमिंग क्रिएचर आप लोग को एटलीस्ट देखना रहेगा। इसमें भी देखो तीन पॉइंट प्रॉब्लम है, दो दोनों देख लेना। अब उसके बाद ये वाला फ्लो चार्ट, जितना फ्लो चार्ट है सब आप लोग को अच्छी तरीके से समझना है। फ्लो चार्ट आप लोग को पूरा पूरा समझ के लेना है। फ्लो चार्ट जितना है वो समझ के ले लेना, पहले ही बता रहा हूँ, बाद में मत बोलना कि नहीं बताए थे। ये सब जैसे दिया गया, ये थोड़ा सा फ्लो चार्ट, इसमें सबसे ज़्यादा फ्लो चार्ट ही इम्पोर्टेंस है। देखो यहाँ पर सोलार फोटोवोल्टिक दिया गया, इसको आप लोग को समझ के लेना। एंड उसके बाद आप लोग को ये पेजेस पे कुछ नहीं करना था। एंड ये सब जो है ना सबसे अब देखो यहाँ से ये वाला हो गया। एंड उसके बाद आप लोग को क्या करना है, यहाँ से देखो ये क्वेश्चन अच्छी तरीके से करना है। एंड इसमें से ये हो गया, ये हो गया, ये तीन उन क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट से बार बार क्वेश्चन से पूछे जाते हैं, इसके लिए समझ के लेना और याद भी कर लेना। अब उसके बाद आप लोग को कौन सा करना चाहिए, देखो इसमें से ये डायग्राम वाला अच्छी तरीके से ड्रॉ करने आना चाहिए आप लोग को, थोड़ा सा समझ के लेना। अब इसमें से ये दोनों करना है आप लोग को डिफरेंस। एंड उसके बाद आप लोग को what is this meant by the green, यहाँ पर ग्रीन, ग्रीन एनर्जी ये वाला छोटा सा याद करना और एक्सप्लेन करने के लिए आ सकता है आप लोग को। यहाँ पे देखो ये आंसर दिस फॉलोइंग क्वेश्चन दिया गया है, इसमें से आप लोग को कौन सा है, देखो ये वाला लिमिटेशन वाला कर सकते हो सोलर एनर्जी का। एंड यहाँ पर how can get other required amount other energies by the connecting जो दिया गया उसको आप लोग को समझ के लेना। एंड उसके बाद एक इस सोलार वाला इसको भी देख सकते हो, इसको क्वेश्चन देख लेना। एंड यहाँ से एक शॉर्ट नोट है, इसको कर लेना। अब देखो ये फ्लो चार्ट है, फ्लो चार्ट को आप लोग को पूरा अच्छी तरीके से कर डालना। इस तरीके से आप लोग का पूरा पूरा कंप्लीट हो जाता है। एंड एनिमल्स जो क्लासिफिकेशन है ये चैप्टर से आप लोग को सबसे ज़्यादा जो फाइलम दिया गया वो चीज़ याद करना, बस नोटिस करना, फाइल ये वाला हो जाएगा। एंड उसके बाद आप लोग को क्या करना है, देखो इधर से कुछ बेनिफिट्स है, जैसा हो गया बेनिफिट्स आर द एनिमल्स क्लासिफिकेशन क्या है, इसमें सात पॉइंट दिए, सात में से कोई भी आप लोग को चार पॉइंट पाँच पॉइंट याद कर सकते हो। एंड उसके बाद आप लोग को क्या करना है, यहाँ पर chordate and non chordate, chordate और नॉन कॉर्डेड अच्छी तरीके से आप लोग को डिफरेंट बिटवीन आएगा, याद रखना, डिफरेंट बिटवीन याद करना, कॉर्डेड और नॉन कॉर्डेड। अब उसके बाद आप लोग को क्या करना है, ए वाला डायग्राम को आप लोग को अच्छी तरीके से याद कर लेना फ्लो चार्ट को। उसके बाद आप लोग को यहाँ से क्या करना रहेगा, देखो जो मैं बोलूँगा उसको समझ लेना। बॉडी सिमेट्री ये बी वाला जो दिया गया इसको आप लोग को समझ के लेना, ये दोनों टाइप्स याद करना है, ये दोनों टाइप्स मैं बोला हूँ, ये सब ये डायग्राम को भी अच्छी तरीके से बोला हूँ। एंड उसके बाद आप लोग को बॉडी सिमेट्री यहाँ पे दिया डी, बॉडी कैविटी और सिमेट्री था ये कैविटी, ये दोनों अच्छी तरीके से करना है। और यहाँ पे जो दिया गया ये वाला एक बार पूरा फ्लो चार्ट देख लेना, फाइलम किस में जा रहे क्या है, उसको आप लोग को करना है। एंड उसके बाद आप लोग को यहाँ पर देखो कॉकरोच का कभी-कभी डायग्राम आना चाहिए आप लोग को बनाने, और नेमिंग क्रिएचर भी आना चाहिए। एंड उसके बाद आप लोग को स्टार फिश का डायग्राम आना चाहिए। ये सब बहुत इंपॉर्टेंस है मेरे भाई। देखो मैं बार बार बोल रहा हूँ आप लोग को एक्सर्स देखो, देखो अब यहाँ से क्या क्या करना है। देखो आइडेंटिफाई मी सबसे पहले ये करके रखो, एंड गिव रीजन वाले में से ये जेली फिश वाला और ये वाला दो क्वेश्चन, और यहाँ से एक बॉडी ये, ये क्वेश्चन बहुत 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 इंपॉर्टेंस आप लोग के लिए एग्जाम के लिए। तीन क्वेश्चन होने वाले, कौन कौन से, बी सी और एक ई। ये क्वेश्चन बहुत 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 इंपॉर्टेंस होने वाले। और यहाँ पर देखो एक दिया गया आप लोग को, यहाँ पर एनी आंसर इन ब्रीफ, इसमें एक शार्क वाला दिया गया, इसको करके रखो। एंड उसके बाद आप लोग को एक बटरफ्लाई ये बैट दिया गया जो, इसको देख लेना। एंड ये तो आप लोग को आंसर ढूंढ के लिखना है। उसके बाद आप लोग को कहाँ पर करना है, देखो अब देखो ये वाला पूरा आप लोग को ये करना, ये ये दोनों अच्छी तरीके से चार्ट करना, हंड्रेड परसेंट आएगा आप लोग को। हाइड्रा, जेली फिश और स्टार फिश, ऑक्टोपस, और ये कौन सा करना है आप लोग को यहाँ पर पिजन का और एक फॉग फ्रॉग का। बस इतना आप लोग कर लिए, ये भी चैप्टर आप लोग को इजीली क्लियर हो गया मेरे भाई। ये वीडियो आप लोग कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताना, जितना उसका वीडियो को शेयर कर देना। आप लोग अगर जितना मैं बताऊँ उतना करके आए, अगर वो पूरा कंप्लीट कर लिए आप लोग board exam में भी अच्छा खासा फोड़ के आओगे। अगर यहाँ पर करके गए फर्स्ट सेमेस्टर में, आप लोग खुद कमेंट आके करना मेरे भाई कि आप लोग का कितना नंबर आया और कितना क्वेश्चन आए थे। हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी लेता हूँ ईजिली आप लोग का जितना मैं बताऊँ उतना पूरा करके गए ना तो चालीस में से चालीस भी ईजिली ला सकते हो।